दोस्तों YouTube पर Youtuber का सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है पता है? View down का प्रॉब्लम। और ये एक ऐसा प्रॉब्लम है जो कि हर महीना आपको एक बार फेस करना ही होगा। और मेरे वीडियोस में कई कमेंट भी आता है कि भाई हमारा व्यू डाउन हो चुका है। पहले हमारा 500 सारे वीडियोस पर व्यूज आता था, लेकिन अभी आ रहा है 150 200 आ रहा है। और बहुत लोग ऐसा करता है कि पहले दस हज़ार बीस हज़ार आ रहा था, लेकिन अभी आ रहा है पाँच हज़ार छः हज़ार। तो आखिर ऐसा क्यों होता है? एक Youtuber का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि उसका view down का जो प्रॉब्लम होता है ना, हर महीना आपको एक बार फेस करना ही होगा। और अभी वैसा ही कुछ हो चुका है। और आपको अगर लग रहा है कि सिर्फ मेरे वीडियोस पर views down है, तो यहाँ पर देखिए मैं टेक्निकल योगी चैनल ओपन किया हूँ। तो यहाँ पर देखो टेक्निकल योगी चैनल का भी लेटेस्ट वीडियोस पर views down है, पहले से कम है। यहाँ तक कि मनोज दे का भी चैनल ओपन करूंगा तो इसके भी लेटेस्ट वीडियोस पर व्यूज आपको कम दिखेगा। मेरा भी चैनल ओपन करूंगा तो मेरे भी वीडियोस पर आपको नए नए वीडियोस पर व्यूज आपको कम दिखेगा। तो ये जो views down का प्रॉब्लम होता है ना, ये हमेशा आपको फेस करना ही होगा। और अगर आप एक Youtuber बनना चाहते हो ना, तो फिर आप ये भूल जाओ कि views down आपको प्रॉब्लम कभी नहीं होगा, क्योंकि views down का प्रॉब्लम हमेशा हर महीना आपको एक बार फेस करना ही होगा। लेकिन दोस्तों ये views down आखिर क्यों होता है और इसका सोल्यूशन क्या है? जब भी हमारा views down हो तो उसको उस टाइम कैसे हम फेस करें, क्या उसका सोल्यूशन है? तो अगर आप जानना चाहते हो ना कि जब भी हमारा views down हो तो उस टाइम हम क्या करें जिससे हमारे वीडियोस पर व्यूज अच्छा खासा आए, तो वो ट्रिक भी आपको बताने वाला हूं। और आपको ये बताऊंगा कि आखिर ये views down problem होता क्यों है। तो अगर आप ये जानना चाहते हो ना, तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले कल का आप यहाँ पे विनर देखो, इस भाई का चैनल में प्रमोशन कर दिया हूँ। नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आना चाहते हैं, प्रमोशन करवाना चाहते हैं, तो आपको करना क्या है, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो लाइक करना है और कमेंट बॉक्स में कुछ भी प्यारा सा कमेंट कर देना है। नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आते हैं तो आपका चैनल प्रमोशन कर दूंगा। तो चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। अब यहाँ पर देखिए आखिर YouTube पर ये views down problem क्यों होता है। तो यहाँ पर देखिए views down होने का रीजन यहाँ पर देखिए दो तीन रीजन होता है। पहला रीजन ये होता है कि कभी-कभी हमारे क्या होता है, क्रिकेट चलता है, क्रिकेट का सीजन होता है, तो उस टाइम देखिए क्रिकेट के वजह से भी बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है YouTube पर और YouTube पर views down होता है। लेकिन दोस्तों अभी तो कोई क्रिकेट भी नहीं चल रहा है, तो आखिर अभी views down क्यों है? तो यहाँ पर देखिए पहला रीजन ये है कि क्रिकेट की वजह से भी होता है, और दूसरा रीजन अभी देखो अभी क्या है, दुर्गा पूजा आया था, दीपावली आया था, तो इसके वजह से एक दो दिन कभी-कभी views down हो सकता है। लेकिन दोस्तों views down होने का मेन जो प्रॉब्लम है वो है youtube एल्गोरिथम। youtube देखिए जो वीडियो हमारा वायरल होता है, जो हमारे वीडियोस पर कभी देखना कि हमारे वीडियोस पर जो पुराना वीडियो हो जाता है, एक साल दो साल जो पुराना हो जाता है, उस वीडियोस पर कभी व्यूज नहीं आता है, जबकि पहले अच्छा खासा व्यूज आता था। हमारे पॉपुलर वीडियो को जाकर निकालेंगे तो पॉपुलर वीडियोस में जो व्यूज आता था तो वो वीडियो अभी चलता है नहीं चलता है, क्योंकि YouTube क्या है, एक एल्गोरिथम उसको सेट किया गया है कि ऐसा वीडियो अगर आपके पास आ जाए, ऐसा टाइटल वाला, ऐसा डिस्क्रिप्शन वाला, ऐसा वॉच टाइम वाला, तो उस वीडियोस को वायरल कर देना है, उस वीडियोस पर इतना व्यू ला जाना है। तो ये सब क्या है, एक सेटिंग किया गया है, YouTube एल्गोरिथम मशीन द्वारा सेट किया जाता है। तो YouTube क्या करता है, अपने एल्गोरिथम को बार बार चेंज करता है, अपडेट करता है। अब आप लोग बोलेंगे कि अपडेट क्यों करता है, तो अपडेट इसलिए करता है क्योंकि YouTube क्या है, एक सिस्टम है। अगर YouTube के एल्गोरिथम को कोई पकड़ ले, कोई हैक कर ले, तो वो अपने सारे वीडियोस को ही वायरल कर लेगा। तो इसलिए YouTube ये नहीं चाहता कि हमारे एल्गोरिथम को कोई पकड़ सके, तो इसलिए अपना एल्गोरिथम को बार बार वो चेंज करते रहता है, जिसके कारण क्या होता है, हमारे वीडियोस में ग्लिच मिलता है, डाउनफॉल देखने को मिलता है, हमारे views down हो जाता है। और ऐसा देखिए कभी कभी आपके साथ ऐसा दो दिन फेस करना होता होगा, कभी चार दिन, कभी पाँच दिन, कभी कभी महीना दिन भी फेस करना होता है, क्योंकि मेरे साथ ऐसा हो चुका है। कभी कभी मैंने एक एक महीना व्यू डाउन को फेस किया हूं। तो अगर आप एक नए Youtuber, अगर आपको लग रहा है कि आखिर ये मेरे वीडियोस पर क्यों हो रहा है, तो सिर्फ आपके वीडियोस पर नहीं हो रहा है, सारे चैनल पर होता है। सारे चैनल पर, चाहे बड़ा चैनल हो छोटा चैनल हो, सभी के चैनल पर ये लागू होता है। सबका व्यू डाउन होता है। क्यों? क्योंकि youtube का पूरा एल्गोरिथम ही चेंज किया जाता है, पूरा अपडेट करता है youtube. तो इसलिए मेन जो रीजन है youtube का, जो कि views down का प्रॉब्लम है ना, तो ये है youtube एल्गोरिथम चेंज होना। ये एक एक महीना में दो बार तीन बार चेंज हो जाता है, लेकिन views down जो होता है प्रत्येक महीना आपको एक बार दो बार फेस करना ही होगा। ये आप अपने दिमाग में बांध लो। अगर आप Youtuber बनना चाहते हो तो ये समझ लो कि youtube का views down आपको प्रत्येक महीना एक बार फेस करना ही होगा। अब यहां पर देखिए, ये मेन रीजन है youtube एल्गोरिथम चेंज होना, लेकिन इसके अलावा भी बहुत लोग खुद से भी अपना view down कर लेता है। अब खुद से कैसे? अगर आप पहले मान लीजिए गेमिंग का वीडियो डाल रहे थे और अभी आप क्या किया, कुकिंग का डालना स्टार्ट कर दिए, तो view down होगा ही होगा। और बहुत लोग ऐसा करता है कि मान लीजिए मैं अपने youtube टिप्स का वीडियो डाल रहा हूँ, सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, व्यूज कैसे बढ़ाएं, इस प्रकार टॉपिक मैं कवर करता हूँ। लेकिन अचानक क्या हुआ, एक कोई मान लीजिए एक ट्रेंडिंग टॉपिक आ गया, मान लीजिए अभी इलेक्शन का टाइम है, मान लीजिए इलेक्शन से लेकर एक वीडियो डाल दिया। अब मान लीजिए वो वीडियो मेरा वायरल हो गया, दो लाख तीन लाख व्यूज आ गया। अब क्या हुआ, उनसे मेरा सब्सक्राइबर आ गया उसके जैसा। अब अगर मैं डालूंगा अपना पुराना कैटेगरी ना, तो वो देखने में वो लोग इंटरेस्ट नहीं दिखाएगा, जिसके कारण हमारा views down होगा ही होगा। तो अगर आप यहाँ पर देखिए, अगर आप मिक्स कंटेंट डाल रहे हो ना, इनसे भी views down होता है। लेकिन अगर आप एक बिल्कुल नए Youtuber, अगर आपका अभी तक एक हज़ार सब्सक्राइबर भी नहीं हुआ है, तो मिक्स कंटेंट आप डाल सकते हो, क्योंकि मिक्स कंटेंट डालने से आपका चैनल ग्रो होता है। जब देखिए आप मिक्स कंटेंट डालेंगे तो उसमें से कोई वीडियो आपका वायरल होगा, जो भी मान लीजिए हर एक प्रकार का वीडियो डाल रहे हो अलग अलग कैटेगरी का, तो उनमें से जो कैटेगरी का वीडियो आपका वायरल हो जाए, समझ जाओ उसी कैटेगरी को आपको कवर करना आगे, उसी टॉपिक की तरफ आप चल जाओ, उसी के टॉपिक की तरफ आप वीडियो बनाते जाओ, आपका चैनल ग्रो हो जाएगा। तो मैं ये नहीं बोलता हूँ कि आप मिक्स कंटेंट मत डालो, लेकिन जब आपका अच्छा खासा व्यूज आना स्टार्ट हो जाए तो मिक्स कंटेंट मत डालो, ठीक है, सब्सक्राइबर बेस बन जाए तो मत डालो। तो ये तो मैंने आपको बताया कि आखिर views down problem होता क्यों है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, तो इसका सॉल्यूशन चलिए मैं आपको दिखाता हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पर। तो यहां पर देखिए, सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल का जो वाई टी स्टूडियो एप्लीकेशन होता है ना, इसको आपको ओपन करना है, क्योंकि जो आपका views down चल रहा है वो views down का ऑफ यही करके देगा, यही आपका व्यूज इंक्रीज करेगा। तो यहाँ पर देखिए Y T studio app open करना है और यहाँ पर देखिए आपको मिलेगा वाई टी स्टूडियो ऐप में एनालिटिक का ऑप्शन। तो सिंपल आपको एनालिटिक पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए आपको जो ये वाला ऑप्शन मिलता है ना इंस्पिरेशन, तो आपको सिंपल आपको इस पर क्लिक कर देना है। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए आपको मिलता है सबसे पहला ऑप्शन टॉप सर्चेस। यहाँ पर देखिए मेरे रिकमेंड में यहाँ पर देखिए टेक्निकल योगी का ये सारा वीडियो दिख रहा है, यानी कि इन सब जो कि यहाँ पर देख तो वीडियोस मिल रहा है, तो इन सब वीडियोस को हमारे अभी ऑडियंस वॉच कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सिंपल आपको यहाँ पर देखिए मिलता है टॉप सर्चेस, तो टॉप सर्चेस पर आपको ओपन करना है और यहाँ पर देखिए जो भी आपको टाइटल ये सब दिख रहा है ना, इन सब टाइटल पर आपको अभी वीडियोस बनाना है। अभी जब भी आपका view down चले तो इन सब टाइटल पर आपको वीडियो बनाना है। आज आपको इस टॉपिक को कवर करना है, कल इस टाइटल पर बनाना है, परसों इस टाइटल पर बनाना है, इसके बाद इस टाइटल पर बनाना है। ये आप अपने दिमाग में बिठा लो। जब तक view down सॉल्व ना हो तब तक आपको इन सब टॉपिक को आपको कवर करते रहना है। और ऐसा करने से आपका जो भी view down चल रहा है ना, वो आपके चैनल पर नहीं दिखेगा।
आपके सारे वीडियोस पर पहले के जैसा व्यूज आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि ये सब ऐसा कंटेंट है जो कि आपके चैनल पर ज़्यादा व्यू ला कर देता है। तो पहला काम ये कर सकते हो। अब दूसरा देखिए तरीका है, यहाँ पर देखिए सिंपल आपको आपके एनालिटिक में ही ओवरव्यू में जो आपको मिलता है ना, यहाँ पर टॉप 28 दिन का कंटेंट, यहाँ पर देखिए टॉप 28 दिन का कंटेंट, तो इन सब टॉपिक पर अभी आपको ज़्यादा वीडियो बनाना है। अब ये सब टॉपिक ऐसा टॉपिक है जो कि आपके चैनल पर ज़्यादा वॉच टाइम ला कर देता है, आपके वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लोग वॉच करता है, इन सब वीडियोस पर ज़्यादा लोग रुकता है, आपको टाइम देता है। तो ज़्यादा वॉच टाइम जब आपको मिलेगा ना तो गारंटी आपका वीडियोस का रीच बढ़ेगा और वीडियोस पर ज़्यादा व्यूज आएगा। तो ये आप दूसरा काम कर सकते हो। बाकी उसके अलावा भी यहाँ पर देखिए ऑडियंस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ चैनल आपको दिखेगा, यहाँ पर देखिए, तो इन सब चैनल को भी जाकर आप चेक करो कि इन सब चैनल पर सबसे ज़्यादा अभी लेटेस्ट में कौन वीडियोस पर आया है, तो उन सब टॉपिक को भी कवर कर सकते हो। मान लीजिए मनोज ने कोई वीडियो बनाया है जो कि सात दिन के भीतर जिस पर अच्छा खासा व्यूज आया कोई वीडियोस पर, तो उन टॉपिक पर आप वीडियो बना सकते हो, क्योंकि मेरे यहाँ पर अबाउट सेक्शन में दिख रहा है। तो ये सब जो चैनल दिखता है इन सब चैनल को जाकर चेकआउट करो और इन सब चैनल पर देखो सात दिन पंद्रह दिन के भीतर कौन वीडियो वायरल हुआ है, किस पर सबसे ज़्यादा व्यूज आया है, तो उन सब टॉपिक पर वीडियो बनाते हो तो आपको अभी जो डाउनफॉल चल रहा है ना, तो आपके वीडियोस में ये देखने को नहीं मिलेगा और पहले के जैसा आपके वीडियोस पर आपको व्यूज मिलेगा। बाकी जैसे ये सॉल्व होता है ना, इसको सॉल्व होने में हो सकता है कि तीन दिन चार दिन, कभी कभी सप्ताह दिन, ज़्यादा से ज़्यादा मतलब सप्ताह दिन के भीतर खत्म हो जाता है, और कभी कभी ऐसा होता है कि एक एक महीना चलता है। तो जब तक डाउनफॉल चल रहा है तब तक ये आप ट्रिक का यूज कर सकते हो और इनसे आपका व्यूज अभी ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया, वीडियो को लाइक करके चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर देना।